नमस्कार आप देख रहे हैं जीपी के न्यूज और मैं हूँ आपके साथ शिवांगी पारिक राजस्तान में सियासी ड्रामा जारी है मुख्यमंतिर अशोग गैलो ता सचिन पाइलेट की लडाई अब हाई कोट पहुंच गई है पाइलेट और उनके 18 समर्तकों को पार्टी भी हिप के उलंगन में मामले में विधान सबाई स्पीकर की और से नोटिस जारी किया गया है पाइलेट ने इस नोटिस में हाई कोट को चुनौती दी है इस पे गुरुवार को लंबी भहस होई और आज भी सुनवाई होनी है उधर मुख्यमंतरी अशोग गैलो तास मीडिया से मुखातिब होने वाले थे लेकिन कुछ ही देर पहले ही उनकी प्रेस कॉन्फरेंस कैंसिल हो गई आखिर क्या होगा राजिस्थान की राजनीती में क्या पाइलेट मान जाएंगे या फिर राजिस्थान में सत्ना पलट के आसार दिख रहे हैं आईए अब तक के ताजा हालात को हम आपको 10 पॉइंट के जरीए समझाने की कोशिश करते हैं सचन पाइलेट और 18 अन्यबागी विधायकों ने गुरुवार को उन्हें राज्य विधानसभा के आयोग करार करने के लिए कॉंग्रेस की मांग पर विधानसभा अध्यक्ष द्वारा बेचे गए नोटिस को चुनोती दी है इस मामले में राज्यसान उच न्यायले के एक खंड पीट शुकुरुवार दोपैर एक बज़े सुनवाई कर सकती है विधानसभा अध्यक्ष कारले में विधायकों को आज दोपैर एक बज़े तक ही नोटिस का जवाब देने को कहा है इस याचिका पर गुरुवार को करीब तीन बज़े न्यायमूर्ती सतीश चंद्र शर्मा ने सुनवाई की लेकिन बागी केमे के वकील वरिश अध्यवक्ता हरीश सालवे ने नए सिरे से याचिका दायर करने के लिए समय मांगा शाम करीब पाँच बज़े असंतुष्ट खेमे के संशोदितियाचि का दायर की और अधालत ने इसे दो नयायदीशों की पीट के नियुक्त के लिए मुख्य नयायदीश इंडरजीत महनती को भेज दिया दोनों पक्षों की और से अदालत में जाने मने अधिव्यक्ता पेश हुए थे विधानसबा अध्यक्ष के कारल लीक के और से कॉंग्रेस नेता अभिशेक मानुसिंद्वी अदालत में पेश हुए थे वहीं हरीश सालवे और मुकल दोगित की पाइलेट खेमे की और से अदालत आये थे विधानसबा अध्यक्ष को भेजी गई शिकायत में कॉंग्रेस ने पाइलेट और अन्य भागी विधायकों के खिलाफ सम्विधान की दसवी सूची के पेरग्राफ 2AA के तहट कारभ़ी करने की मांग की है इस प्रावधान के तहट अगर कोई विधायक अपनी मर्जी से उस पार्टी की सदस्यता छोड़ता है जिसका वे प्रतिनी दी बनकर विधानसबा में पहुचा है तो वे एक सदन की सदस्यता के लिए आयोग हो जाता है राजिस्तान की 200 सदस्य विधानसबा में कॉंग्रिस के पास 107 और भाचपा के पास बहत्तर विधायक है अगर 19 वागी विधायकों को आयोग करार कर दिया जायता है तो राज्य विधानसबा में मौझूदा प्रभावी संक्या घटकर 181 हो जाएगी जिससे भहूमत का जादूई आकड़ा एकरांड में पर पहुँच जाएगा और मुख्यमंतरी अश्योक गहलोत के लिए भहूमत कायम रखना आसान होगा सचिन पाइलेट के अदालत करुख करने के बाद कॉंग्रेस नेताओं का एक धड़ा माननता है कि राजिस्थान में पूर्व उपुमुख्यमंतरी बहुत आगे जा चुके हैं हाला कि सूत्रों ने ब्रिस्पतिवार को कहा कि पार्टी के शीर्ष्ट नेत्रट में अभी पाइलेट के लिए दर्वाजे खुले रखना चाता है सूत्रों ने ये भी बताया कि पार्टी नेत्रत में मुख्यमंत्री अशोक कैलोट से कहा है कि वैप पाइलेट के खिलाफ तल्क टिपनियों से परहेज करें कॉंगर्स के वरिष्ट नेता कपिल सिबल ने प्रस्पतिवार को राजिस्थान के पूर्व उपमुख्यमंत्री सचिन पाइलेट का कटाक्ष करते वे कहा कि अगर वैप भाजपा में नहीं जा रहे हैं तो फिर लगता है कि हर्याना के मानेसर में एक होटल में बागी विद्धायक कॉंगर्स के विद्धायकों के साथ छुटियां मना रहे हैं अपनी ही सरकार से बगावत करने वाले पूर्व डिप्टी सीम और PCC चीफ सचिन पाइलेट का खेल उनकी ही चार करीबी विद्धायक मित्रों ने बिगार डाला ये चार विद्धायक पाइलेट के खास दोस्तों में किने जाते हैं सूटरों का दावा है कि जापुर में विद्धायक दल की बैठक से एक दिन पहले तक के सभी पाइलेट के साथ ही थे होटल आईटी सी के कैंप में भी मौजूद रहे थे लेकिन सचिन पाइलेट टे गहलोट सरकार के अलपमत के दावे से कुछ घंटे पहले ही ये दिल्ली पहुँचे नागोर के सांसर्थ और राश्ट्रे लोकतांत्रिक पार्टी के राश्ट्र संयोजग हर्मान बेलिवाल ने एक ट्विट में अपने फॉलोवर्स को बताया कि राजिस्थान में सीम अशुक गैलोट और पूर्व सीम वसंद्रा राजे का गठ जोड जनता के सामें खुलकर गया है यह दोनों एक दूसरे के ब्रिष्टा चार पर परदा डालते रहे हैं सूत्रों के मुताबक राहूल गांधी नहीं चाते हैं कि पाई प्लेट पार्टी छोड़ कर जाएं सूत्रों ने कहा कि सचिन पाईलेट को बेशक उपमुक्ति मंत्री और प्रदेश कॉंगर्स कमिटी के प्रमुखपद से हटा दिया गया है इसके बावजूद पार्टी के एक नेता उनके संपत्त में है कॉंगर्स प्रमक्तार रंदी फुजवाला ने कहा कि कोई भी परिवार में वापिस आ सकता है